Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
Afghanistan ने ऑस्ट्रेलिया को सुपर एट यानी ग्रुप वन के सुपर एट मैच में क्या हराया? ग्रुप वन में तहलका सा ही मच गया है, जहां पर चारों की चारों टीमों के पास एक अपॉर्चुनिटी है, एक चांस है कि वो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर सकती हैं। जानी सिर्फ दो ही टीमें हैं, बट चांसेस हर टीम के हैं। इंडिया के भी हैं जो सबसे बेहतर हैं ऑफ कोर्स, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के भी हैं, अफगानिस्तान के भी हैं, इवन बांग्लादेश के भी चांसेस हैं। तो क्या ऐसा हो सकता है कि इंडिया भी सेमीफाइनल के क्वालिफाई ना कर पाए? आ, समीकरण हैं और ऐसे भी बन सकते हैं कि इंडिया भी इस WORLD CUP के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई ना करे, पर चांसेस उसके कम हैं। पर वो कैसा हो, कैसे हो सकता है कि इंडिया भी इस टूर्नामेंट से बाहर हो जाए? इंडिया फिलहाल दो मैचेस खेले हैं, दो जीत दर्ज हैं और सबसे बड़ी बात उनके पास ये जो रन रेट है 2.425, जिसको आ, पीछा अगर कोई दोनों में से या तीनों में से कोई भी टीम कर रही है उसको उलटफेर करना बहुत ही मुश्किल होगा, उसको उल्टा करना है या उसको पीछे करना बहुत मुश्किल होगा। ऑस्ट्रेलिया का एक मैच बचा है जो उनको इंडिया के साथ खेलना है 24 तारीख को, 24 जून को उनको खेलना है। अफगानिस्तान का आखिरी मैच बांग्लादेश के साथ है जो उनको 25 को खेलना है। तो इंडिया किस सूरत में बाहर हो सकती है? इंडिया फिलहाल लगता बहुत मुश्किल है। इंडिया इस पूरे ग्रुप में बेस्ट प्लेस्ड है कि सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर दे। अगर ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को हरा दिया, फर्ज कीजिए कि 41, 42, 45, 41 से ऊपर कितने भी रन से अगर ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को हरा दिया और वहीं अफगानिस्तान ने बांग्लादेश को और एक बड़े मार्जिन से हरा दिया, यानी करीब 80-83 रन से हरा दिया, तो उस सिनारियो में क्या होगा? इंडिया बाहर हो जाएगा, अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे, यानी एक टीम गयाना पहुंच जाएगी अफगानिस्तान और दूसरी टीम जो है वो ट्रिनिडाड पहुंच जाएगी। हालांकि फिलहाल देखते हुए ऐसा लगता नहीं है कि इंडिया क्वालिफाई ना करे। अच्छा, इंडिया के लिए क्या है? इंडिया को सिर्फ अपना मैच जीतना है, 3 में से 3, और इंडिया सीधे गयाना की फ्लाइट पकड़ लेगी। वहीं अगर अफगानिस्तान बांग्लादेश को हरा देता है और उस केस में अफगानिस्तान थ्रू हो सकता, उस अफगानिस्तान थ्रू हो जाएगा सीधे, उनकी भी 2 जीत है, इंडिया की 3 जीत, और ये दोनों टीमें चली जाएंगी। अगर ऑस्ट्रेलिया इंडिया को हरा देता है और अफगानिस्तान बांग्लादेश को हरा देता है, उस केस में क्या होगा कि हर एक टीम के पास दो-दो जीते हैं, तब कौन जाएगा? उस केस में मोस्ट प्रोबेबली इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का चांस बनता है। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का नेट रन रेट 0.223 जो अफगानिस्तान के माइनस 0.650 से काफी बेहतर है। अगर अफगानिस्तान को ऑस्ट्रेलिया को पिछाड़ना है इस ज़ीरो पॉइंट टू टू थ्री का जो उनका पॉजिटिव रन रेट है ऑस्ट्रेलिया का, उससे आगे निकलना है। उसमें यह है कि अगर ऑस्ट्रेलिया एक रन से भी हारता है अपना मैच या फिर एक रन से भी जीतता है ऑस्ट्रेलिया अपना मैच, तो अफगानिस्तान को यह करना है कि उनको कम से कम 36 रन से अपना मैच बांग्लादेश से जीतना पड़ेगा। उसी केस में यह है कि अफगानिस्तान ऑस्ट्रेलिया से आगे निकल पाएगा नेट रन रेट में, और तब जाके ये होगा कि अफगानिस्तान और इंडिया जो है वो थ्रू हो जाएंगे। बांग्लादेश के लिए भी चांसेस है, बट वो तो ऐसा है कि पहले उनको अफगानिस्तान को एक बड़े मार्जिन से हराना पड़ेगा, करीब 40-45 रन के मार्जिन से उनको हराना पड़ेगा। उसके बाद उनको ये भी उम्मीद करनी है कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो इंडिया को एक और भी बड़े मार्जिन से हरा दे। तो ये है समीकरण फिलहाल ग्रुप वन का। पर आप लोग स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि अब जो टूर्नामेंट है अपने बिजनेस एंड पे जा रहा है और समीकरण जैसे आपको बता ही दिए हैं कि अब बहुत ज़्यादा रायता जो है वो फैलता जा रहा है। तो आपको वेस्ट इंडीज़ यानी कैरेबियन आइलैंड से भी खबरें मिल रही हैं, मौसम पे भी नज़र बनी हुई है। तो स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए यार।